Welcome to cryptonic1, बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में आपका। तो दोस्तों vmpx token ये 41% डाउन है आज की डेट में, इसका रीजन क्या है और ये लोग मतलब इसको बहुत ज्यादा हाइप क्रिएट भी क्यों हो रही है इसके साथ साथ। दोस्तों मैं एक बात बताऊं आपको कि JACK LAVIN का ये token है, मतलब JACK LAVIN ये एक गूगल में डेवलपर था, बैकएंड में डेवलपिंग का काम करता था, मतलब एक डेवलपर था। उसने क्रिप्टो में माइनिंग वगैरह काफी कुछ किया हुआ है और अच्छा खासा एक्सपीरियंस है इस लाइन में। लेकिन इसने कुछ ज्यादा token बनाए हैं अपने, मतलब चार पांच token बनाए हैं और ये इनकी एक्स वन ब्लॉकचेन भी you know on the way है। तो इसने रिसेंटली में एक vmpx का जो कॉन्ट्रैक्ट है जो डिप्लॉय किया है और वो जो कॉन्ट्रैक्ट है जो brc20 के जो, जो भी token है, इस कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू वो अपने token को ERC20 में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब ये क्वेश्चन निकल के आता है, जब अगर vmpx को अगर BRC पे किया है तो क्यों वो ये लेके आए हैं? ये काफी क्वेश्चन कम्युनिटी की तरफ से है, लेकिन अभी तक कोई क्लियर आंसर नहीं हुआ। कम्युनिटी ये token को तो बाय कर रही है बिकॉज ऑफ JACK LAVIN, लेकिन कहीं ना कहीं वो कंफ्यूज भी है कि आगे जाके पता नहीं क्या होगा। ठीक है, तो JACK LAVIN ने रिसेंटली ये बोला कि डिप्लॉय हो गया है, उसके बाद डिप्लॉय किया और इथेरियम पे डिप्लॉय किया है और इसका जो कंक्लूजन निकल के आया है कि इथेरियम के जो फीस हो रही है, जो फीस तो लोग कर तो रहे हैं, काफी कम लोगों ने किया है, लेकिन कहीं ना कहीं जो फीस की वजह से ये token जो और ज्यादा महंगा पड़ रहा है उन लोगों को। अब कुछ लोग बेच भी रहे हैं और कुछ लोग मतलब इसको कर भी नहीं रहे हैं, तो कहीं ना कहीं सपोर्ट नहीं मिल रही कम्युनिटी की तरफ से JACK LAVIN को, और ये जो token है और इसकी वजह से काफी डाउन जाता हुआ दिख रहा है। JACK LAVIN ने ऑलरेडी बोला है अपने काफी सारे इंटरव्यू में कि वो इसको ट्रांसफर करेंगे, मतलब इसको brc20 से इथेरियम के ऊपर लेके आएंगे और इथेरियम के ऊपर लेके आने के बाद वो क्या करेंगे, वो इस token की यूटिलिटी एड ऑन करेंगे। तो अभी तो ये डाउन है, देखो जिसने ऑलरेडी लिया हुआ है तो बेचने की तो बिल्कुल सलाह ही नहीं है, बिकॉज डाउन में अगर बेचोगे तो कहीं ना कहीं बहुत तगड़ा लॉस हो जाएगा और क्लेम भी मतलब जो, जो इसको इसका जो बायर है ना बेचारा वो फंस गया है। वो अगर ERC20 के ऊपर लेके आता है तो वेल एंड गुड है उसके लिए, लेकिन उसको फीस ज्यादा देनी पड़ेगी और इसका जो यूज केस है वो ERC20 के ऊपर ये JACK LAVIN बोल रहा है, तो कहीं ना कहीं वो लोग फंस गए हैं बेचारे, करे तो करे क्या। तो vmpx token इस वजह से आ, ये काफी ज्यादा नीचे गिर गया है, 41%, जो एक अच्छा खासा यू नो इस टाइम के हिसाब से बहुत अच्छा खासा डाउन है। तो आ, मैं ये भी नहीं कहता इसको इस, इसमें आप बाय कर लो, ये मौका है। तो पता नहीं दो चार दिन में क्या होगा, क्लियर होगा क्या वो अनाउंसमेंट करेगा। देखो अभी इसने एक और अनाउंसमेंट तो की है vmpx के लिए, वो मैं आपको वो भी दिखा देता हूं कि इन्होंने जो है अपना जो token है MEXC exchange के ऊपर लिस्ट किया है, वो भी कौन सा वाला, ERC20 का। तो ERC20 का जो पहला token है इन्होंने MEXC के ऊपर लिस्ट कर दिया है और वहां पे ट्रेड हो रहा है, मतलब लोग बाय कर रहे हैं। तो वहीं पे एक MEXC exchange है आज की डेट में जो वहां से आप बाय कर सकते हो, वो भी ERC20 का token. तो ये जो token है अगर बाय कर रहे हैं वहां पे लोग, तो हो सकता है थोड़े दिनों के बाद पंप भी हो जाए। और ERC20 का जो token है वो MEXC Global के ऊपर है राइट now. तो लोग वहां पे अच्छे तरीके से बाय भी कर रहे हैं, कुछ लोग सेल भी कर रहे हैं। टीम के पास हो सकता है काफी सारा token और टीम थोड़ा बहुत उसको सेल भी कर रही हो या एक्सचेंज अपने token निकाल रही हो। तो कहीं ना कहीं ये लगता है कि फ्यूचर में ये इसका यूज केस आने के ऊपर ही ये बढ़ेगा। अभी थोड़ी सी जो टीम है, टीम भी मुझे कंफ्यूज लगती है। JACK LAVIN एक एक्सपेरिमेंटल काम कर रहे हैं, काफी लोग इनसे फ्रस्ट्रेटेड हैं, काफी उल्टे सीधे मैसेज भी करते हैं कि भाई ये तुमने मतलब यहाँ पे डिसीजन ये गलत लिया, वो कुछ ना कुछ क्रिटिसाइज, क्योंकि जब token बढ़ता है तो लोग तारीफ करते हैं, जब token घटता है ना तो लोग उल्टा बोलना शुरू कर देते हैं, ठीक है। अब इसके अलावा कि मैं आपको एक और बात बताऊं, अगर कोई भी इंसान ये कहता है कि किसी भी रेट पे बाय कर लो, मतलब समझ लो कि आप VMPX को इस रेट पे बाय करने के, मतलब ऐसा लग रहा है जैसे इस रेट पे आप बाय कर लो तो अच्छी बात है, ठीक है। तो आपको मैं एक बात बता दूं, कभी भी एक रेट पे किसी भी token को बाय नहीं करना चाहिए। दोस्तों आप में से कोई यूट्यूबर भी हो सकता है और कोई यूट्यूबर के पेड ग्रुप के अंदर भी हो सकता है। तो याद रखना, कुछ लोग गलती क्या कर देते हैं, अगर कोई कहता है इसको बाय कर लो तो अपना सारा का सारा अमाउंट उठा के वो बाय कर देता है, जो एक बहुत बड़ी गलती होती है। उसके बाद दोबारा रीबाय करने के लिए कभी पैसा खत्म हो जाता है कई बार कई लोगों के, और वो लोग निराश हो जाते हैं। कभी भी कभी भी ऐसा मौका देखो तो एकदम सारा पैसा कभी मत लगाओ, हो सकता है उससे भी नीचे आ जाए, क्योंकि जब फड फैलते हैं ना वो तेजी से फैलते हैं, वो 90% से भी ऊपर token एक ही दिन के अंदर डाउन हो जाता है और हाइप एकदम खत्म हो जाती है। तो कभी भी आप बाय करो तो जस्ट एक एंजॉय की तरह करो। अगर आपके पास सौ डॉलर हैं तो आप दस डॉलर ही लगाओ, उससे ज्यादा मत लगाओ, या पांच डॉलर लगाओ, फिर वेट करो थोड़े से अप ट्रेंड या डाउन ट्रेंड का। कहीं ना कहीं आप बाय स्लो एंड स्टडी करके लो। ऐसे मौके को आप मौका मत समझो, ये धोखा भी हो सकता है। तो कहीं ना कहीं आपको अगर कुछ भी बाय करना है तो बहुत सोच समझ के बाय करें। मार्केट अभी इतनी फ्लक्चुएटेड है कि मैं आपको यह बता रहा हूं कि टोटल ओवरऑल जो मार्केट है, अगर बीटीसी अगर बीटीसी का जो डोमिनेंस है वो बढ़ गया यहां से, क्योंकि अभी मुझे बढ़ा हुआ लग रहा है, अभी 47 समथिंग था, अभी बीटीसी का जो डोमिनेंस है 48 परसेंटेज के आसपास आ चुका है। अगर ये 49 या 50 या 50 अबव गया तो अल्ट्स कॉइन 90% तक भी डाउन हो सकते हैं। तो उस चीज के लिए भी हमेशा तैयार रहो। 40, 50 और 30% भी अल्ट्स इजीली डाउन जा सकते हैं यहां से भी, ठीक है। यहां से भी जाना मुमकिन है, 100% हर साल होता है। एक्चुअल में कुछ लोग नए हैं, उन्होंने असली जो जो चीज है क्रिप्टो में देखी नहीं, एक दिन या दो या हफ्ते के अंदर भी token 90% डाउन जाते हैं जब डोमिनेंस बढ़ता है। तो डोमिनेंस से सावधान और बिटकॉइन को देख के चलें। कोई भी ट्रेड लेनी है, अगर डोमिनेंस बिल्कुल भी बढ़ता जा रहा है तो ट्रेड मत लें, बहुत ज्यादा डाउन ट्रेंड का वेट करें। उसके बाद इसके अंदर अगर आपको अपॉर्चुनिटी लगे, मतलब जैसे 50% इसकी, अ, 50% से ऊपर डोमिनेंस जाती है तो एक छोटी सी बाइंग करें। फिर अगर वो डोमिनेंस 55 जाती है तो भी एक बाइंग बनती है। तो हर 5% बढ़ता है अगर बिटकॉइन में डोमिनेंस तो ही बाय करें, वो भी थोड़ा-थोड़ा अमाउंट। कभी भी ये गलती ना करें कि अपना सारा जो पैसा है, आप सोचो कि अभी तो 50% डाउन है, 41% डाउन है, अपना सारा का सारा पैसा उसके अंदर लगा दो और फिर उसके बाद एक और बिटकॉइन ने झटका दिया और सारे अल्ट और ज्यादा डाउन आ गए, आपको लगा कि ये 40% डाउन है, आपने ले लिया, फिर और एक 40% मतलब 80% की टोटल डिप हो गई, फिर आप नहीं ले पाए। तो ऐसा ही VMPX के साथ हुआ है, थोड़ा बहुत नीचे आया तो लोगों ने इसको बाय किया, फिर और नीचे आया तो और बार, फिर एक बार और नीचे आया तो लोग डर गए और ज्यादा सेल करना शुरू कर दिया। कहीं ना कहीं दोनों तरफ से फड आया, JACK LAVIN की तरफ से लोगों ने इसको सपोर्ट नहीं किया, because you know अब किसी बंदे के पास 50 token VMPS के हैं और उससे ज्यादा अगर उसको फीस, फीस देनी पड़ रही है इथेरियम के ऊपर, तो भला क्यों बाय करेगा वो, क्यों, क्या रीजन है VMPX के अंदर एंट्री लेने का, क्या मतलब बन जाता है। तो वहां पे लोगों ने सेल करना शुरू कर दिया इसको बाय करने की बजाय। तो फड जो बहुत जरूरी होता है, इसे निगलेक्ट नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो VMPX और किसी भी क्रिप्टो में ये फार्मूला जरूर लागू होता है। अगर आपको थोड़ी सी भी आप, आपको ये फिक्र है अपने पैसे की, तो डोमिनेंस को देख के ही अपना पैसा लगाएं और बिना डोमिनेंस के अपना पैसा ना लगाएं, because dominance थोड़ा सा और बढ़ गया है, अगर 50 से अबव हो गया तो अल्ट कॉइन यहां से भी 20-30% नीचे दिख सकते हैं, कोई इसमें बड़ी बात नहीं है, क्योंकि डोमिनेंस बीटीसी और इथेरियम का दोनों का मिला के बहुत अच्छा खासा बनता है दोस्तों, ठीक है। अभी के हिसाब से देखा जाए तो मतलब 30% से ऊपर ही केवल अल्ट कॉइन के अंदर है और जो शिट कॉइन है उनके अंदर कम है, कुछ token उसके अंदर, अ, ज्यादा मार्केट कैप बढ़ी नहीं पाती, कुछ token ज्यादा ले जाते हैं, तो फ्लक्चुएटेड बहुत ज्यादा होती है ऐसी कंडीशन में मार्केट, और लोग बहुत ज्यादा डरे होते हैं। तो फियर को हमेशा निगलेक्ट मत करें। फियर जो मार्केट में है वो आपको पता होना चाहिए इस वक्त मार्केट में फियर है। फियर के चक्कर में अपनी जेब बिल्कुल खाली ना करें, because fear जो होता है ना आपको बिल्कुल जीरो कर देगा। और बड़े-बड़े जो वेल्स होते हैं वो आपको जीरो ही करना चाहते हैं। जब आपके पास पूरा पैसा खत्म हो जाएगा, ये मार्केट और नीचे जाएगी, और जब आपके पास पूरा पैसा बिल्कुल जीरो हो जाएगा, जब आपके पास लगाने के लिए नहीं होगा, उस टाइम आप सोचोगे मेरे पास होता तो मैं लगा देता। लेकिन अगर आपके पास होता तो आप लगा देते, लेकिन अब तो आपके पास होगा नहीं, बिकॉज़ अगर आपने इसको ध्यान से ध्यान नहीं दिया ऐसी कंडीशन में तो ऐसी कंडीशन आपके पास आ सकती है। अगर आपके पास ऐसी कंडीशन आती है तो you know वो आपके लिए बहुत ही ज्यादा थोड़ी सी खराब सिचुएशन हो सकती है। और एक बात और जाते जाते मैं बोल दूं आपको, ये क्रिप्टो जो होती है ना, वो हमेशा और हमेशा उन लोगों के लिए जिनके पास पैसा लगातार आता जाता है, ठीक है। अगर वो वन टाइम पैसा है, अगर एक लाख रुपए से सोच रहे हैं कि वो एक लाख रुपए डाल देंगे और उसके बाद वो इंतजार करेंगे, तो वो हमेशा एक लाख एक लाख ज्यादातर वो दस हजार बन जाता है। स्ट्रेटेजी के बिना आप काम करोगे तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा आपके लिए। से लेके चार पांच महीने छह महीने आगे तक की बात बता रहा हूं, आपके पास ऐसी एक सिचुएशन आने वाली है जिस सिचुएशन में क्या पता आपका पैसा खत्म हो जाए और आप हमेशा ये बोलो कि भाई ये तो मेरा पैसा खत्म हो गया, बड़ी दिक्कत हो गई, क्रिप्टो ने तो मेरे को ये कर दिया, बर्बाद कर दिया। तो ऐसी कंडीशन से बचने के लिए अगर एक लाख रुपए हैं तो पांच पांच हजार रुपए एक बारह महीने के लिए एटलीस्ट रखे हैं आप। तो उसके बाद हाँ ये हो सकता है कि आपको कभी-कभी डिप मिले, कभी नहीं मिले, लेकिन आपको एक एवरेज प्राइस जरूर ऐसा मिल जाएगा जिसकी वजह से आपका पोर्टफोलियो अभी तो नहीं अच्छा हो सकेगा, लेकिन फ्यूचर में जब बुल मार्केट आएगी तो बहुत अच्छा एक प्राइस मिल जाएगा आपको। आपने म्यूचुअल फंड देखा है ना, म्यूचुअल फंड और आरडी एफडी वगैरह जो होती है, आरडी जो होता है उसमें हर महीने पैसा डालता है बंदा, म्यूचुअल फंड में हर महीने पैसा डालते हैं या कुछ महीने के बाद पैसा डालते हैं, और एक टाइम में जो पैसा है बहुत अच्छा खासा बन सकता है। तो ऐसी ही चीजों को अप्लाई करके चलोगे तो कहीं ना कहीं आपको लॉस नहीं होगा। और VMPX के अंदर जो फंड फैला हुआ है इसका थोड़ा सा बेनिफिट उठाने की सोचना, ज्यादा उठाओगे तो फंस सकते हो आप, फंसोगे तो आपकी जेब खाली हो जाएगी। जब जेब खाली हो जाएगी तो ना तो हमको अच्छा लगेगा और ना आपको अच्छा लगेगा। मैं VMPX के माध्यम से आपसे क्या कहना चाहता हूं, ठीक है, आपको बहुत ज्यादा समझना पड़ेगा, कम बातों में ज्यादा समझना पड़ेगा। अगर आप नहीं समझे तो एक टाइम में जो काफी लोगों का बुरा हाल हुआ था वो हमारा भी हुआ था, वो आपका भी होगा, ठीक है। उस टाइम हो सकता है हमें बताने वाले कम हो, लेकिन आज बताने वाले बहुत हैं। उस टाइम यूट्यूबर दस थे, आज यूट्यूबर बताने वाले हजार हैं। तो आप हजारों में से एक या दो या दस की मान के चलो, ठीक है, और अपने दिमाग से भी चलो, ये नहीं किसी की भी मान ली और अपने दिमाग से बिल्कुल नहीं चले, ठीक है। कोई भी किसी भी तरह की फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, इन्वेस्टमेंट करने के लिए नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूं केवल समझदारी से चलो। अगर आप अगर समझदारी से नहीं चलोगे तो आने वाले छह महीने में, दो महीने में, तीन महीने में आपके जो पैसे हैं वो 99% भी डाउन हो सकते हैं, ठीक है। तो take care and have a good one and best of luck for your future. कल फिर नए वीडियो के साथ मिलूंगा। Have a good one, take care, bye bye.